नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को NCERT book class twelfth Hindi Satya Ki Jeet खंडकाव्य में आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा, जो कि Bord Exam में पूछा जाता है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर करें। दोस्तों, सत्य की जीत बिजनौर, रामपुर, पीलीभीत, लखनऊ, झांसी, इटावा, बदायूं, बलिया, प्रतापगढ़ आदि जनपदों के लिए नवसृजित जनपदों के विद्यार्थी अपने जनपद में निर्धारित खंडकाव्य के संबंध में अपने विषय अध्यापक से जानकारी प्राप्त कर लें। प्रश्न नंबर एक, सत्य की जीत खंडकाव्य का कथानक कथावस्तु संक्षेप में लिखिए या सत्य की जीत नामक खंडकाव्य की प्रमुख घटनाओं का सारांश लिखिए या सत्य की जीत खंडकाव्य के आधार पर द्रौपदी चीरहरण घटना अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर, प्रस्तुत खंडकाव्य की कथा द्रौपदी के चीरहरण से संबंध है। यह कथानक महाभारत के सभा पर्व में छूत कीड़ा की घटना पर आधारित है। यह एक अत्यंत लघु काव्य है जिसमें कवि ने पुरातन आख्यान को वर्तमान संदर्भों में प्रस्तुत किया है। इसकी कथा संक्षेप में इस प्रकार है। दुर्योधन पांडवों को छूतकीड़ा के लिए आमंत्रित करता है। पांडव उसके निमंत्रण को स्वीकार कर लेते हैं और अपना सर्वस्व हारने के पश्चात अंत में द्रौपदी को भी हार जाते हैं। इस पर कौरव भरी सभा में द्रौपदी को वस्त्रहीन करके अपमानित करना चाहते हैं। दुशासन राजमहल से द्रौपदी की केश खींचते हुए सभा में लाता है। द्रौपदी को यह अपमान असह्य हो जाता है। वह सिंहनी के समान गरजती हुई दुशासन को ललकारती है। इसके पश्चात द्रौपदी और दुशासन में नारी पर पुरुष द्वारा किए गए अत्याचार, नारी और पुरुष की सामाजिक समानता और उनके अधिकार, उनकी शक्ति, धर्म अधर्म, सत्य असत्य, शस्त्र और शास्त्र, न्याय अन्याय आदि विषयों पर वाद विवाद होता है। युधिष्ठिर अपना सर्वस्व हार चुके हैं तो मुझे दांव पर लगाने का उन्हें क्या अधिकार रह गया है। द्रौपदी के इस तर्क से सभी सभासद प्रभावित होते हैं। वह कहती है कि सरल हृदय युधिष्ठिर कौरवों की कुटिल चालों में आकर छले गए हैं। अंत सभा में उपस्थित अधर्मज्ञ यह निर्णय दें कि क्या वे अधर्म और कपट की विजय को स्वीकार करते हैं अथवा सत्य और धर्म की हार को अस्वीकार। दुशासन कहता है कि शास्त्र बल से बड़ा शस्त्र बल होता है। कर्ण, शकुनी और दुर्योधन दुशासन की इस कथन का पूर्ण समर्थन करते हैं। नीतिवाद विकर्ण दुशासन की शस्त्र बल की नीति का विरोध करता है। वह कहता है कि यदि शास्त्र बल से शस्त्र बल ऊंचा और महत्वपूर्ण हो जाएगा तो मानवता का विकास अवरुद्ध हो जाएगा, क्योंकि शस्त्र बल मानवता को पशुता में बदल देता है। वह इस बात पर बल देता है कि द्रौपदी द्वारा प्रस्तुत तर्क पर धर्मपूर्वक और न्यायसंगत निर्णय होना चाहिए। कौरव विकर्ण की बात को स्वीकार नहीं करते। हारे हुए युधिष्ठिर अपने उत्तरीय वस्त्र उतार देते हैं। दुशासन द्रौपदी के वस्त्र खींचने के लिए हाथ बढ़ाता है। उसके उस कुकर्म पर द्रौपदी अपने संपूर्ण आत्मबल के साथ सत्य का सहारा लेकर उसे ललकारती है और वस्त्र खींचने की चुनौती देती है। मदानंद दुशासन द्रौपदी का चीर खींचने के लिए हाथ बढ़ाता है। द्रौपदी रौद्र रूप धारण कर लेती है। उसके तेजोदीप रूप को देख दुशासन उसके वस्त्र खींचने में स्वयं को असमर्थ पाता है। सभी सभासद कौरवों की निंदा तथा द्रौपदी के सत्य और न्यायपूर्ण पक्ष का समर्थन करते हैं। वे कहते हैं कि यदि पांडवों के प्रति होते हुए इस अन्याय को आज रोका नहीं गया तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा। अंत में धृतराष्ट्र उठते हैं और पांडवों को मुक्त करने तथा उनका राज्य लौटाने के लिए दुर्योधन को आदेश देते हैं। इसके साथ ही वे द्रौपदी का पक्ष लेते हुए उसका समर्थन करते हैं तथा सत्य न्याय धर्म की प्रतिष्ठा तथा संसार का कल्याण करना ही मानव जीवन का उद्देश्य बताते हैं। वह पांडवों की कल्याण कामना करते हुए द्रौपदी के विचारों को उचित ठहराते हैं। वह उसके प्रति किए गए दुर्व्यवहार के लिए उससे क्षमा मांगते हैं तथा कहते हैं, जहाँ है सत्य, जहाँ है धर्म, जहाँ है न्याय, वहाँ है जीत। तुम्हारे यश गौरव के दिग दिगंतर में गूंजेंगे स्वर गीत। निष्कर्म रूप से कहा जा सकता है कि इस खंडकाव्य की कथा द्रौपदी के चीरहरण की अत्यंत संक्षिप्त किंतु मर्मिक घटना पर आधारित है। द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी ने इस कथा को युग के अनुकूल बनाकर नारी के सम्मान की रक्षा करने के संकल्प को दोहराया है। अगर आप लोगों को video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.